जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, welcome to my YouTube channel. ਬੱਲੇ ਬਈ ਬੱਲੇ, ਪੰਜਾਬੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਕਵਾਂ ਹੁਣ कि Pakistan टीम तो यार ऐसे परफॉर्म कर रही है माशाल्लाह से, लगता ही नहीं है कि Pakistan टीम है। अवे टेस्ट सीरीज़ में इतना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रहा है माशाल्लाह Pakistan के सारे बैट्समैन और ख़ुसूस तौर Pakistan टीम। Pakistan ने पहले बॉलिंग में श्रीलंका को जो है आउट प्ले कर दिया था और अब जो है बैटिंग में भी आउट प्ले कर दिया। तो आपको चलिए चलते हैं नाज़रीन डे थ्री के रिव्यू की जानिब, जो Pakistan का टेस्ट चल रहा है श्रीलंका के साथ। तो सबसे पहले highlight of the moment, highlight of the day, Abdullah Shafique, ज़बरदस्त बैट्समैन, ज़बरदस्त प्लेयर, ज़बरदस्त टैलेंट, डबल सेंचुरी स्कोर कर दिया उन्होंने, अपनी कैरियर की पहली डबल सेंचुरी स्कोर किया है। आई थिंक पिछले किसी टेस्ट में 190 पे भी ऑल आउट हो गए थे, एक सौ सतासी पे हुए थे शायद, तो इस दफ़ा माशाल्लाह वो कर गए हैं डबल सेंचुरी। उसके बाद जो Agha Salman है वो सेंचुरी स्कोर कर गए। तो चलते हैं नाज़रीन डायरेक्ट स्कोर कार्ड की जानिब। एक सौ अठहत्तर रन दो खिलाड़ी आउट पे जब Pakistan इनिंग का स्टार्ट किया तो बाबर आजम से बहुत ज़्यादा उम्मीदें लगाई जा रही थी। अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली तीसरी इनिंग्स खेल रहे हैं श्रीलंका में और एक भी फिफ्टी प्लस स्कोर नहीं कर पाए हम, तो सेंचुरी की उम्मीद लगाए बैठे थे। और प्रभात जयसूर्या ने छठी मरतबा उन्हें आउट कर दिया, बिल्कुल प्लम्ब आउट था। उनतालीस स्कोरों में पहले विकेट वो आउट हुए हैं। उसके बाद <clears throat> Saud Shakeel आए हैं। Saud Shakeel भी बड़े ज़बरदस्त बैटिंग फॉर्म में हैं, पिछले टेस्ट में डबल सेंचुरी स्कोर की थी, अभी भी जो है 57 स्कोर कर गए हैं वो। और वाहिद बैट्समैन है जो सातवीं मरतबा कंसेक्यूटिव सात टेस्ट इनिंग्स में, सातों मैचों में, सात टेस्ट इनिंग्स में सॉरी फिफ्टी प्लस स्कोर कर चुके हैं और ये एक रिकॉर्ड है जो Saud Shakeel के हिस्से में आया है। उसके बाद Agha Salman, सॉरी Saud Shakeel के बाद जो है आउट हुए हैं एल बी डब्ल्यू, असीथा ने उनको आउट किया, असीथा फर्नांडो ने। उसके बाद सरफराज अहमद आए हैं, वो भी बड़े ज़बरदस्त खेल रहे थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनको बिल्कुल सर पे बॉल लग गया हेलमेट पे और वो रिटायर्ड हर्ट हो गए, थोड़े से उन्हें चक्कर वगैरह शायद आ रहे थे और मसले मसाइल का शिकार हो गए। उसके बाद मोहम्मद रिजवान आए, उन्होंने सैंतीस रन की बड़ी ज़बरदस्त इनिंग्स के लिए। Agha Salman ने अपने जो कैरियर की दूसरी सेंचुरी स्कोर किया नाजरीन, अभी भी वो अपनी क्रीज पे मौजूद है। पाँच सौ तिरसठ रन का इतना बड़ा टारगेट है, इतना बड़ा टारगेट, इतना बड़ा टारगेट जो है अभी खेल रहे हैं Pakistan ने, डिक्लेयर नहीं किया, मुझे उम्मीद थी कि डिक्लेयर कर देंगे लेकिन नहीं किया। सिर्फ पाँच खिलाड़ी आउट हैं एक सौ बत्तीस ओवर्स में और रन रेट बहुत हेल्दी रन रेट से नाजरीन खेल रहे हैं, फोर पॉइंट टू सेवन के रन रेट से खेल रहे हैं। उसके बाद जो लीड मैं आपको बता दूँ नियरली फोर हंड्रेड है, थ्री नाइन्टी सेवन की लीड है। तो मुझे उम्मीद यही है कल चौथा दिन का स्टार्ट है, शुरू में खेल के शायद फोर हंड्रेड की लीड के बाद दे देंगे और उम्मीद यही की जा सकती है कि Pakistan एक इनिंग से खेल रहेगा। कोलंबो के वेदर का कोई पता नहीं, अनप्रडिक्टेबल है, बारिश भी हो सकती है। तो मैं उम्मीद यही करूँगा कि Pakistan ज़्यादा बैटिंग की तरफ ना जाए और डिक्लेयर करके उनको आउट करने की कोशिश करो। इंशाल्लाह आउट कर जाएंगे हम एक सौ छियासठ पे, पहले भी आउट किया है, इंशाल्लाह ये भी सौ डेढ़ सौ या नियरली टू हंड्रेड के नज़दीक आउट कर जाएंगे। तो Pakistan ने टू ज़ीरो जीतने का जो है बहुत फ़ायदा होगा, क्लीन स्वीप का वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप के पॉइंट्स टेबल में बहुत ज़बरदस्त Pakistan को फ़ायदा हो जाएगा इंशाल्लाह। और उसके बाद क्योंकि आगे टेस्ट सीरीज़ जो हैं बहुत मुश्किल आ रही हैं, ऑस्ट्रेलिया में तीन टेस्ट सीरीज़ हैं, मतलब तीन मैचों की टेस्ट सीरीज़ है, वो आसान नहीं होगी। उसके बाद जो है अगले साल बांग्लादेश के साथ है, वेस्ट इंडीज़ के साथ है, और जो है इंग्लैंड के साथ होम सीरीज़ है, साउथ अफ्रीका की अवे सीरीज़ है, तो अवे सीरीज़ आपको पता है मुश्किल होती हैं। तो मैं यही उम्मीद कर सकता हूँ इंशाल्लाह Pakistan टीम जीते और बाबर आज़म को ये क्लीन स्वीप वाली जीत मिले। तो आज की वीडियो में नाजरीन इतना ही, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।